वाड़ी थाना क्षेत्र के खड़गांव रोड स्थित एक गोदाम से किराना सामग्री चोरी की शिकायत दर्ज कराने के बाद पुलिस ने 24 घंटे के भीतर आरोपी को गिरफ्तार कर सराहनीय कार्य किया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार वाड़ी स्वप्निल अनिल रेंगुंडवार उम्र 38 वर्ष मनीष नगर पंचतारा सोसाइटी वर्धा रोड निवासी ने 25 जून शाम साढ़े छह बजे से 27 जून को सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर आशीष प्लाजा के खड़गांव रोड स्थित साई समर्थ एंटरप्राइजेस के एक गोदाम की दीवार में अज्ञात चोर द्वारा तोड़फोड़ करने और किराने का सामान चोरी करने के बाद वाडी पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया था। वाडी पुलिस ने चोरी का मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी थी। 24 घंटे के अंदर जांच टीम का स्टाफ तुलसी शुक्ला और उनकी टीम अजय पाटिल, दुर्गादास माकाड़े और गोपाल ने वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक प्रदीप रायनवार के मार्गदर्शन में तीनों आरोपियों की तलाशी के बाद चोरी करने के आरोप में आरोपी कृष्णा कालिदास कामले उम्र 23 वर्ष, आरोपी जतिन हीरालाल उइके उम्र 18 वर्ष और आरोपी ऋतिक गणेश निम्बरकर उम्र 19 वर्ष, तीनों आरोपी का निवास अल्ताफ के घर किराए से साई नगर प्रगति कन्या स्कूल के तरफ पुलिस स्टेशन वाड़ी nagpur, मूल पता पुलिस लालगांव तालुका काटोल जिला nagpur आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनके पास से सफोला गोल्ड खाद्य तेल 16 नग कीमत बीस हजार एक सौ बावन रुपए, वचन घी 221 नग कुल कीमत बानवे हजार दो सौ उनचालीस रुपए, न्यू आशीर्वाद आटा कुल दो हजार आठ सौ चौरासी रुपए, दो सौ चार नग पैराशूट खोबरा तेल सत्रह हजार तीन सौ छियानवे रुपए, कुल एक लाख बत्तीस हजार छह सौ इकहत्तर रुपए और अपराध में प्रयुक्त वाहन दो टाटा एस चार पहिया वाहन थे M H forty C D one eight seven eight, M H forty C D six five one nine जिसकी कीमत पाँच लाख रुपए और कुल छह लाख बत्तीस हजार छह सौ बहत्तर रुपए का मुद्देमाल आरोपियों को गिरफ्तार कर जब्त किया गया। आरोपियों के खिलाफ अपराध 380, 461, 34 के तहत मामला दर्ज किया गया। आगे की जांच वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक प्रदीप रायन्यवार के मार्गदर्शन में पुलिस उप निरीक्षक गणेश मुंडे कर रहे हैं। वाड़ी से INBCN NEWS के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।